हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखें। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम खास करके बात करेंगे स्पेशली प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए। जैसा कि आप सब जानते हैं कि 5 मई को चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, जिसमें कुछ ही समय रह गया है। ऐसे में गर्भवती महिलाओं के दिमाग में बहुत से क्वेश्चन आ रहे हैं कि इस ग्रहण के जो है क्या नियम होंगे, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ग्रहण की सही टाइमिंग क्या है, कहाँ कहाँ ये ग्रहण दिखाई देगा। और मैं इस वीडियो में आपको कुछ खास उपाय भी बताऊंगी जो कि चंद्र ग्रहण के समय पर आपको करने हैं और चंद्र ग्रहण के बाद भी करने हैं। ये वीडियो गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही स्पेशल होने वाली है। इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलेगी, एक ही वीडियो में आपको सब कुछ मैं बताने वाली हूँ। क्या ग्रहण की टाइमिंग है, कहाँ कहाँ दिखाई देने वाला है, सूतक लगेगा या नहीं लगेगा, भारत में रहने वाली गर्भवती महिलाओं को क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास बनी बेल आइकन को भी प्रेस कर दें और वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चलिए जानते हैं डिटेल में। देखिए फ्रेंड्स, 5 मई को जो चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है, सबसे पहले हम जानते हैं कि गर्भवती महिलाओं को इस चंद्र ग्रहण के समय खास करके क्या क्या नियमों का जो है उन्हें पालन ज़रूर करना है। इसमें कोई भी उन्हें छूट नहीं है। गर्भवती महिलाओं को पूरी तरह से ग्रहण के नियमों का पालन करना है। तो चलिए जानते हैं उन नियमों को, फिर हम जानेंगे कि चंद्र ग्रहण की सही टाइमिंग क्या है और कहां-कहां ये चंद्र ग्रहण दिखाई देने वाला है। और इस वीडियो के एंडिंग में हम ये भी जानेंगे कि चंद्र ग्रहण के समय आपको क्या करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कि गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय क्या करना है। तो चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को नुकीली चीज़ें जैसे कैंची, सुई, चाकू, पेन, पेंसिल, सेफ्टी पिन अगर आपने अपनी ड्रेस पर लगाए हैं, साड़ी पर स्टिच की हैं तो वो भी उतार लें। आपको अपने पास कोई भी ऐसी नुकीली चीज़ नहीं रखनी है जिसे आप छू लें, क्योंकि नुकीली चीज़ों को इस समय छूना वर्जित माना जाता है। नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल जैसे कैंची का आप इस, इस्तेमाल करते हैं आ, कपड़ों को कट करने के लिए, कटिंग, स्टिचिंग जैसे जितने भी कार्य हैं वो सब कार्य वर्जित माने जाते हैं। और अगर आप किचन में कटिंग चॉपिंग करते हैं, चाहे आप मिक्सी का इस्तेमाल करते हैं, मिक्सर का इस्तेमाल करते हैं, आ, कोई भी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए किचन में इस समय आप एंटर ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि किचन में खाना पकाना, आ, अगर आप आग जलाने वाले काम करते हैं, चूल्हा जलाते हैं, गैस जलाते हैं, ये सारे कार्य वर्जित माने जाते हैं। इसलिए गर्भवती महिलाएँ चंद्र ग्रहण के समय ना तो खाना बनाएं और ना ही पकाएं। अब नेक्स्ट देखिए, गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के समय घर से बाहर भी बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं पर नकारात्मक नकारात्मक किरणों का असर हो सकता है, क्योंकि इस समय पूरे वातावरण में, पूरी पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव होता है, नेगेटिव एनर्जी होती है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को ऐसे रूम में बैठना चाहिए जहां पर बाहर की रोशनी उन तक ना पहुंचे, वह पूरी तरह से सुरक्षित रहें।
Chandra grahan की रोशनी से। इसलिए चंद्र ग्रहण की जो नेगेटिव एनर्जी है उससे बचने के लिए गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के समय अपने पास एक नारियल ज़रूर रखना चाहिए। माना जाता है ज्योतिष शास्त्रों में अगर गर्भवती महिला ग्रहण के समय अपने पास नारियल रखती है तो ऐसा करने से जो भी ग्रहण का प्रभाव है वो ना ही उनके गर्भ में पल रहे बच्चे पर होता है और ना ही गर्भवती महिला पर होता है। पूरी तरह से गर्भवती महिला भी सुरक्षित रहती है और उनके गर्भ में पल रहा बच्चा भी पूरी तरह से सुरक्षित रहता है। इसलिए आपको ये एक उपाय ज़रूर कर लेना है ग्रहण के समय। और चंद्र ग्रहण लगते ही गर्भवती महिलाओं को अपनी जीभ पर, अपने मुंह में एक तुलसी का पत्ता ज़रूर रखना है और पूरे चंद्र ग्रहण के समय तक वो तुलसी का पत्ता उन्हें अपने मुँह पर रख कर रखना है। ऐसा करने से अगर आप कुछ भी पानी पिएंगी, खाना खाएंगी तो ऐसे में जो है ग्रहण का जो भी प्रभाव होगा वो आप पर नहीं होगा। और अगर आप खाना खाना भी चाहती हैं, पानी पीना भी चाहती हैं चंद्र ग्रहण के समय, तो ऐसे में आप अपने बने हुए खाने में और पानी में भी तुलसी के पत्ते ज़रूर डालें। ऐसा करने से भी जो भी आपका खाना पानी आप खा रहे हैं वो शुद्ध ही होगा, वो अशुद्ध नहीं होगा। क्योंकि अगर आप तुलसी के पत्ते अपने बने हुए खाने और पानी में डाल देते हैं तो वो खाना पानी शुद्ध रहता है, जिसे आप चंद्र ग्रहण के समय पर भी खा सकते हैं और ग्रहण के बाद भी खा सकते हैं। देखिए, अगर आपने तुलसी के पत्ते चंद्र ग्रहण के लगने से पहले ही अपने खाने पानी में नहीं डाले हैं तो फिर आप चंद्र ग्रहण लगने पर तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ सकते हैं। अगर आपने पहले से, इसलिए आप अभी से तुलसी के पत्ते तोड़ लें और चंद्र ग्रहण लगने से पहले ही अपने बने हुए खाने पानी में तुलसी के पत्ते डाल दें। अगर आपको लगता है कि आपको ग्रहण के समय भूख लगेगी, प्यास लगेगी, या फिर आप वो खाना ग्रहण के बाद भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसमें तुलसी के पत्ते ज़रूर होने चाहिए। अगर आपने तुलसी के पत्ते अपने बने हुए खाने पानी में नहीं डाले तो आप इस खाने पानी का इस्तेमाल ग्रहण के बाद नहीं कर सकते हैं और ना ही ग्रहण के समय पर कर सकते हैं। इसलिए बेहतर है कि आप ग्रहण लगने से पहले ही, क्योंकि ग्रहण जो है, चंद्र ग्रहण का जो समय है वो आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर रात के समय ये ग्रहण लग रहा है और एक बजकर दो मिनट में ये ग्रहण खत्म होगा। ये ग्रहण 5 मई को लगने जा रहा है और मध्य रात्रि में खत्म होने वाला है। आठ बजकर पैंतालीस मिनट में फिर से टाइमिंग देख लीजिए, आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर ये रात के समय ग्रहण लगेगा और एक बजकर दो मिनट पर ये चंद्र ग्रहण समाप्त हो जाएगा। इसलिए ये जो टाइमिंग है आठ बजकर पैंतालीस मिनट से पहले ही आप खाना बना लें और खाना खा लें। अगर आपकी ऐसी टाइमिंग है कि आपको चंद्र ग्रहण के बाद खाना खाना है तो फिर आप तुलसी के पत्ते ज़रूर डाल दें। अब बात करते हैं कि चंद्र ग्रहण के बाद आपको क्या करना है। देखिए, चंद्र ग्रहण के बाद मध्य रात्रि का समय है, तो ऐसे में गर्भवती महिलाएं आधी रात को तो नहाएंगी नहीं और ना ही खाना बनाएंगी और ना ही घर की साफ़ सफाई कर सकती हैं। इसलिए आप एक ही उपाय कीजिए, जैसे ही चंद्र ग्रहण खत्म हो जाता है तो आप गंगा जल पहले से मंगवा कर रख लें। आप एक गंगा जल के 2 से 3 बूंदें पी लें। ऐसा करने से आप पूरी तरह से शुद्ध हो जाएंगी और अपने पर भी गंगा जल का छिड़काव कर दें तो, और उसके बाद आप सो जाएं और फिर मॉर्निंग में उठकर आप नहा धोकर घर की साफ सफाई करके पूजा पाठ कर सकते हैं। और चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को चाहिए कि लगातार भगवान का स्मरण करें, अपने इष्ट देव को याद करें और मंत्रों का जाप करें। अगर आपको कोई मंत्र नहीं आता है तो आप फ़ोन पर भी लगाकर सुन सकते हैं।
आप चंद्र ग्रहण के समय फ़ोन देख सकते हैं, टीवी देख सकते हैं, कोई भी परेशानी नहीं है। चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिलाएं यूरिन पास करने भी जा सकती हैं, क्योंकि बहुत से वीडियोज़ में आपको ये बताया जाता है कि चंद्र ग्रहण के समय आप वॉशरूम नहीं यूज़ कर सकते, यूरिन पास करने नहीं जा सकते, तो ऐसा नहीं है। देखिए, चंद्र ग्रहण का प्रभाव से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी यूरिन पास करने से, लेकिन अगर आप इतने समय तक यूरिन को रोक रोकेंगी तो ऐसे में गर्भ में पल रहे बच्चे को ज़रूर कोई ना कोई परेशानी हो जाएगी। इसलिए आप यूरिन पास करने जा सकती हैं, लेकिन आपको इतनी बात का ध्यान रखना है कि अगर आपका वॉशरूम घर से बाहर है तो ऐसे में आप अपने आप को पूरी तरह से कवर करके ही बाहर निकलें। लेकिन अगर वॉशरूम घर के अंदर है तो फिर आप को यूरिन पास करने में कोई भी परेशानी नहीं है, आप वॉशरूम जितनी बार मर्जी इस्तेमाल कर सकते हैं। चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिलाएं लेट सकती हैं, बैठ सकती हैं, इसमें कोई भी परेशानी नहीं है। लेकिन आपको अपने हैंड्स को फोल्ड नहीं करना है, टांगों को फोल्ड नहीं करना है, आपको आगे फैला कर रखना है, बंद नहीं करना है, फोल्ड नहीं करना है, बस इतनी बात का आपको ध्यान रखना है। आप इस समय नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, जैसे सब्जी कट करना, चॉपिंग करना, ये कार्य आपको बिल्कुल भी नहीं करने हैं। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना चाहे किसी भी कंडीशन में आप किसी से हेल्प लेकर करवा सकते हैं, लेकिन खुद मत करें। हाँ, बहुत से आपके ये कमेंट आ रहे हैं कि क्या चंद्र ग्रहण से पहले हम सारे कार्य कर सकते हैं? जी हाँ, आप पहले बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि ये जो चंद्र ग्रहण है ये चंद्र ग्रहण जो है उपछाया चंद्र ग्रहण है। तो उपछाया चंद्र ग्रहण में जो सूतक है उसका पालन नहीं होता है, सूतक के नियमों का पालन नहीं होता है, क्योंकि इस ग्रहण का जो सूतक है वो मान्य नहीं होता है। अब बात करते हैं कि ये जो चंद्र ग्रहण है क्या वो भारत में दिखेगा? तो देखिए, ये जो चंद्र ग्रहण है वो भारत में दिखाई नहीं दे रहा है। ये चंद्र ग्रहण अटलांटिका महासागर, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर में, ऑस्ट्रेलिया में और पूर्वी यूरोप में दिखाई दे रहा है, एशिया में दिखाई दे रहा है, दक्षिण एशिया और पूर्वी एशिया में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा, ऑस्ट्रेलिया में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा, लेकिन ये भारत में दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसलिए भारत में रहने वाली गर्भवती महिलाओं को नियमों का पालन करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन जहाँ जहाँ ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा वहाँ वहाँ पर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के पूरे नियमों का पालन करना पड़ेगा। लेकिन अब बात करते हैं कि भारत में रहने वाली गर्भवती महिलाओं को नियमों का पालन क्यों नहीं करना है, क्योंकि आमतौर पर यह बोला जाता है कि ग्रहण कहीं भी लगे तो भारत में रहने वाली गर्भवती महिलाओं को ज़रूर नियमों का पालन करना चाहिए, क्योंकि ग्रहण कहीं भी लगे उसका असर पूरी पृथ्वी पर होता है। लेकिन ये जो चंद्र ग्रहण है ये उपछाया चंद्र ग्रहण है, तो उपछाया चंद्र ग्रहण जो होता है वो वास्तविक ग्रहण की श्रेणी में नहीं आता है। अगर आपको तो भी विश्वास नहीं होता है, आप आसपास जाके किसी भी ज्योतिष आचार्य से या फिर किसी भी पंडित से मंदिर में जाकर पूछ पूछ सकते हैं, आपको यही जानकारी मिलेगी कि उपछाया जो चंद्र ग्रहण है वो वास्तविक चंद्र ग्रहण की श्रेणी में नहीं आता है, जिसका कोई भी प्रभाव नहीं होता है। इसलिए एक तो ये चंद्र ग्रहण जो है ग्रहण की श्रेणी में नहीं आ रहा है और दूसरा ये जो चंद्र ग्रहण है वो भारत में दिखाई नहीं दे रहा है। इसलिए अगर गर्भवती महिलाएँ भारत में रहने वाली, वो अगर नियमों का पालन नहीं भी करती हैं तो उनके गर्भ में पल रहे बच्चे पर किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है। लेकिन तो भी अगर आप नियमों का पालन करना चाहते हैं, जैसे कि आप बहुत सी वीडियोस देख रहे हैं जिसमें ये बताया जा रहा है कि गर्भवती महिलाओं को भारत में रहने वालियों को नियमों का पालन करना है, तो आप कर सकते हैं, ये आप पर है, लेकिन करने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स बस इस वीडियो में इतना ही, फिर मैं मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक अपना खास ख्याल रखिए। Thank you guys.